आज हम बनाने जा रहे हैं सफ़ेद चने, जिनको काबुली चने भी कहते हैं। तो ये मैंने उबलने के लिए रखे थे, उबल चुके हैं, बिल्कुल गल गए हैं और अभी इनका मसाला बन रहा है। मसाले के लिए यहाँ पे मैंने थोड़ा सा ginger, थोड़ा सा garlic और इसमें मैंने ये बादियान के फूल भी डाल दिए कि चलो अच्छी खुशबू आ जाएगी। एक सिस्टर ने बनाए थे, उन्होंने ये डाले तो मैंने तो पहले कभी डाले नहीं थे, लेकिन मैंने सोचा चलो जब बाकी चीज़ों में डालते हैं तो इसमें भी डाल के देख लेते हैं, अच्छी खुशबू आएगी। और मसाले में इसमें सिर्फ जाएगा नमक और मिर्च। थोड़ा नमक हमने बॉईल करते समय डाल लिया था और लाल मिर्च है, साथ में टमाटर हैं, हरी मिर्च रखी है बाद में डालने के लिए। और यहाँ पे इमली है, इमली भी मैं हमेशा अपने ये वाइट चने जो खट्टे वाले चने बोलते हैं, इनको जब मैं बनाती हूँ तो ये इसमें मैं इमली ज़रूर मिक्स करती हूँ। तो इमली का पल्प मिल जाता है, थिक वाली इमली बॉटल में मिल जाती है, उसमें थोड़ा सा पानी डाल के तो चने में मिक्स कर देते हैं। तो जी बनाते हैं वाइट चने, काबुली चने। तो हमारा अदरक और लहसुन हो चुका है, इसमें मैं ये नमक मिर्च डाल देती हूँ ताकि इसका भी अच्छा सा कलर आ जाए। अच्छा, मैंने काफ़ी फ्रेंड्स को नोटिस किया है, मैं ये नहीं कि गलतियाँ निकालती हूँ आपकी, ये गलतियाँ नहीं हैं, सबका अपना अपना तरीका है। मैं जब नमक मिर्च हल्दी डालती हूँ ना, तो मैं घी में oil में डालती हूँ ताकि उसका कलर अच्छा आ जाता है। लेकिन मोस्टली फ्रेंड मैंने देखे हैं वो पहले प्याज अदरक लहसुन में वो डाल देते हैं टमाटर और पानी डाल देते हैं, उसके बाद वो हल्दी और मिर्च डालते हैं। तो मैंने ये नोटिस किया है, जब आप पहले oil या घी में नमक हल्दी और मिर्च डालते हो ना, तो उसका कलर बहुत अच्छा ब्राइट कलर आता है, नहीं तो थोड़ा सा डल कलर आता है। आप आजमा के देखिएगा इस बात को। जो जो बाद में डालते हैं ना नमक मिर्च हल्दी, आप एक बार पानी डालने से पहले उसको डाल के देखिएगा कि कैसा होता है। टमाटर भी बाद में डालें, पहले नमक मिर्च हल्दी का कलर आ जाने दें, उसके बाद टमाटर, उसके बाद पानी। तो ये करके आप देखें और आपकी सब्जी का कलर देखें कितना अच्छा आएगा। तो अब टमाटर को जब मैंने भून लिया, अभी तो टाइम लगेगा दो चार मिनट, जब टमाटर पूरे गल जाएंगे तो मैं इसमें फिर चने ऐड करूँगी। और अब मैंने इसी तेल में गरम मसाला भी दो बड़े चम्मच भर के डाल दिया है, क्योंकि ये भी अच्छे से भुन जाए और इसकी भी खुशबू आ जाए। और ये देखें टमाटर बिल्कुल मिक्स होके अच्छी सी पेस्ट बन गया है। अब मैं इसमें चने ऐड करने वाली हूँ।
तो फ्रेंड्स, मैंने मसाले में चने डाल दिए हैं और चने एकदम अच्छे से गले हुए हैं आज। पता पिछले कई हफ्तों से जब भी चने बनाती थी या राजमा बनाती थी वो गल नहीं रहे थे, तो मुझे समझ नहीं आ रही थी कि सेम क्वालिटी हमेशा वही यूज़ करते हैं तो अब गलना क्यों बंद हो गए, पानी भी वही है, सब कुछ वही है। तो एक हमारी फ्रेंड हैं, हमारे चैनल पे हम लोग मिलते रहते हैं, तो उन्होंने बताया कि अगर आप जब चने बॉयल कर रहे हैं तो इसमें थोड़ा सा oil डाल दें बॉयल करते समय, तो चने बहुत अच्छे गलेंगे। So thank you very much हमारी इंडिया से जो डियर फ्रेंड हैं, और uh, उनके बताने से चने इतने अच्छे, आय हाय गरम इतने हैं कि मेरा हाथ भी जले। देखें एकदम से, पता कीमोथेरेपी के बाद हाथ बहुत सेंसिटिव हो जाते हैं। आ, मेरी पहले भी नर्व्स डैमेज हो चुकी थी हाथ की, तो इस दफ़ा भी थोड़ा वैसा हुआ है। तो ज़रा सा भी सेक जो है ना वो हाथों में बहुत लगता है। तो कई दफ़ा कड़छी गरम को टच कर लूँ या ऐसे तो बहुत ज़्यादा गरम लगता है, जितना नॉर्मली नहीं लगता। वैसे मेरी टॉलरेंस बहुत ज़्यादा थी, लेकिन अब आ, उसमें गरम को मैं सह नहीं पाती हूँ। अच्छा जी, मैंने इमली भी इसमें डाल दी है और इमली को भी मिक्स कर देते हैं और फिर इसको बॉईल करने के लिए रख देते हैं जब तक ये सारा पानी सूख ना जाए। और उसके बाद इसके ऊपर क्या डालेंगे वो आपको वेट करना पड़ेगा। तो साथ बने रहिए दोस्तों जब तक ये पानी ड्राई होता है। हमारे चने एकदम परफेक्ट बन के तैयार हो गए हैं, जितनी इनमें तरी चाहिए, क्योंकि ये थोड़ी देर रहने के बाद थिक भी हो जाते हैं, तो अभी इसमें इतनी ही तरी हम रहने देंगे। अब मैं इसके ऊपर धनिया और हरी मिर्च वगैरह वो डाल देती हूँ और इसको डिश आउट करती हूँ। तो लीजिए फ्रेंड्स, मैंने चने डिश आउट कर दिए हैं और अब हम इनको कैसे गार्निश करते हैं, हम पहले इसके ऊपर थोड़ा सब तरफ धनिया डालेंगे और धनिया के बाद साथ ही हमारे घर में जो सब लाइक करते हैं वो है प्याज। उनको बिल्कुल बारीक काट के आप प्याज भी ये चने के ऊपर डाल के जब खाएं तो चाहे आप पूड़ी भटूरा या रोटी जिसके भी साथ खाएं, ये बहुत tasty लगते हैं। और इसके साथ हरी मिर्च भी है, आप चाहें तो हरी मिर्च को भी खा सकते हैं। और ये रहा जी हमारा एंड प्रोडक्ट। तो आपको हमारे चने कैसे लग रहे हैं आप हमें बताइएगा ज़रूर। और देखने में बहुत अच्छे हैं, टेस्ट में भी बहुत अच्छे हैं। और I think हम लोग नान भी बना सकते हैं इनके साथ, क्योंकि भटूरे और नान का जो आटा होता है वो बिल्कुल एक सा होता है।
और जैसा आप पाकिस्तान वाले फ्रेंड्स यूजुअली आप लोग संडे के दिन जो बाज़ार से परांठे लेके आते हैं ना, वो एक्चुअल में भटूरे होते हैं, वो मैदे से बने होते हैं। मैदे को आटे, मैदे के आटे को दही से गूंधा जाता है और उसके बाद उसको डीप फ्राई, जैसे पूरी को डीप फ्राई करते हैं वैसे करते हैं, तो वो उसको भटूरा बोलते हैं हम लोग इंडिया में। तो वो चने के साथ खाने में बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो आप भी जो दिल करे बनाइए और उसके साथ खाइए, लेकिन हमारे यहाँ ये ऐसे बनते हैं। तो आपको कैसी लगी मेरी आज की डिश, प्लीज़ पूरी देख के और कमेंट करिएगा। बहुत शुक्रिया साथ बने रहने के लिए।